जय हिंद बच्चों, मैं लाला जगदीश प्रसाद सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज मुजफ्फरनगर से डॉक्टर वंदना शर्मा हूँ। बच्चों, हम सभी ने पहले पढ़ा कि कोशिका जीवन की इकाई है। सभी जीव कोशिकाओं के बने हुए होते हैं। जो एक कोशिकीय जीव होते हैं उनमें सभी जैविक क्रियाएं बच्चों एक ही कोशिका द्वारा संपन्न हो जाती है। जैसे उदाहरण के लिए अमीबा। अमीबा एक एक कोशिकीय जीव है, उसमें सभी क्रियाएं जैसे पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, गमन एक ही कोशिका द्वारा संपन्न होता है। लेकिन जो बहुकोशिकीय जीव होते हैं उनमें कोशिकाएं अलग-अलग प्रकार की क्रियाओं के लिए अलग-अलग समूहों में उपस्थित होती हैं। ऐसी कोशिकाएं जो जिन्हें एक निश्चित कार्य करना है, कार्य की दृष्टि से वो एक साथ एक समूह में होती हैं और ऐसी कोशिकाओं के समूहों को ही हम ऊतक कहते हैं। जी हाँ बच्चों, आज हम जिस अध्याय को शुरू करने जा रहे हैं वो कक्षा 9 का अध्याय 6 ऊतक है। आइए हम कक्षा 9 का अध्याय 6 ऊतक प्रारंभ करते हैं। ऊतक को यदि हम परिभाषित करें तो इसकी बहुत सरल परिभाषा है, उत्पत्ति, कार्य या रचना में समान कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। बच्चों, क्या पौधों और जंतुओं में एक ही जैसे ऊतक होते हैं? नहीं। पौधों और जंतुओं की जीवन शैली में भिन्नता होती है। पौधे एक ही स्थान पर स्थिर होते हैं, इसलिए उनमें इस प्रकार के ऊतक होते हैं जो उन्हें मजबूती से एक स्थान पर सीधे खड़े रहने में सहायता करते हैं। इस प्रकार के ऊतक अधिकांशतः मृत कोशिकाओं के भी बने हुए होते हैं। जंतु अपने भोजन, आश्रय आदि के लिए विचरण करते हैं तो उनमें इस प्रकार के ऊतक होते हैं जो उन्हें गति में सहायता करें, जैसे कि पेशी ऊतक। इसी तरह तंत्रिका आवेग को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए, संवेदनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए तंत्रिका ऊतक, विभिन्न पदार्थों के परिवहन के लिए रुधिर। बच्चों, इस पाठ में हम पौधों और जंतुओं दोनों ही में पाए जाने वाले ऊतक के बारे में जानेंगे, लेकिन सबसे पहले इस वीडियो में हम पादप ऊतक के विषय में पढ़ते हैं। पादप ऊतक को उनके स्थिति के आधार पर मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है। फर्स्ट, प्रथम है वृद्धि ऊतक अथवा विभज्योतक और दूसरा स्थायी ऊतक। आइए सबसे पहले वृद्धि ऊतक पढ़ते हैं। वृद्धि ऊतक, जिसको हमने विभज्योतक भी कहा है, ये दोनों ही नाम से स्पष्ट संकेत मिलता है। वृद्धि ऊतक मतलब वह ऊतक जो वृद्धि में सहायता करता है और इसको विभज्योतक कह रहे हैं, यानी इसकी कोशिकाओं में विभाजन की क्षमता होती है। जब कोशिकाएं विभाजित होकर संख्या में वृद्धि करती हैं तभी किसी भाग की आकार में वृद्धि होती है। तो इस ऊतक की विशेषता है कि इसकी कोशिकाएं विभाजन करके संख्या में वृद्धि करती हैं, जिससे पौधे के विभिन्न भागों के आकार में वृद्धि होती है। स्थिति के आधार पर वृद्धि ऊतक तीन प्रकार का होता है, शीर्षस्थ विभज्योतक, पार्श्वीय विभज्योतक और अंतर्विष्ट विभज्योतक। शीर्षस्थ विभज्योतक जड़ और तने के शीर्ष भाग पर पाया जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये पौधे के तने के शीर्ष भाग पर ये हरा भाग शीर्षस्थ विभज्योतक को प्रदर्शित करता है। यह पौधे के शीर्ष भाग पर उपस्थित कोमल भाग में स्पष्ट दिखाई देता है, क्योंकि कोमल भागों में नवनिर्मित कोशिकाएं होंगी और उन कोशिकाओं का निर्माण कोशिकाओं के विभाजन के फलस्वरूप होगा। इसी तरह पार्श्वीय विभज्योतक, पार्श्वीय विभज्योतक जड़ और तनों के बराबर में परिधि में उपस्थित होता है। इनकी कोशिकाओं में अरीय दिशा में विभाजन होता है। उदाहरण के लिए कैम्बियम और कॉर्क कैम्बियम। इनकी कोशिकाओं में विभाजन के फलस्वरूप द्वितीयक वृद्धि होती है और जड़ और तने मोटाई में वृद्धि करते हैं। तीसरा अंतर्विष्ट विभज्योतक। अंतर्विष्ट विभज्योतक पत्ती और तने के आधार भाग पर और पर्व संधियों के नीचे पाया जाता है और यह भी पौधों को विभिन्न भागों को लंबाई में वृद्धि करने में सहायता करता है। इसके बाद हम इस ऊतक की विशेषताएं जानेंगे। इस ऊतक की कोशिकाएं अत्यधिक क्रियाशील होती हैं, जिसके फलस्वरूप ही उनमें विभाजन करने की क्षमता होती है। विभाजन करने के लिए इनका क्रियाशील होना आवश्यक है। दूसरे, इनमें कोशिका द्रव्य अधिक मात्रा में उपस्थित होता है जो विभाजन के लिए आवश्यक है। इनकी कोशिका भित्ति, इस ऊतक की कोशिकाओं की कोशिका भित्ति पतली होती है। इनमें स्पष्ट केंद्रक होता है और रसधानी अनुपस्थित होती है। रसधानी अनुपस्थित होने के कारण ही इसमें कोशिका द्रव्य अधिक मात्रा में हो सकता है, ताकि ये अधिक क्रियाशील होकर ज्यादा विभाजन कर सके। इसके पश्चात आइए पढ़ते हैं दूसरा ऊतक, स्थायी ऊतक। स्थायी ऊतक वास्तव में विभज्योतक के ही स्थायी रूप लेने के कारण होता है। जब विभज्योतक की कोशिकाएं पुरानी हो जाती हैं या उनमें कुछ समय के लिए या स्थायी रूप से विभाजन की, तो स्थायी ये ऊतक विभज्योतक की कोशिकाओं में विभेदीकरण के फलस्वरूप होता है। अब ये विभेदीकरण क्या होता है? इस ऊतक की कोशिकाएं भिन्न भिन्न प्रकार के कार्य करने के लिए अलग-अलग प्रकार के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं, जिसे विभेदीकरण कहते हैं। हम कह सकते हैं विभज्योतक की कोशिकाओं का विशिष्ट कार्य करने के लिए स्थायी रूप और आकार ले लेना विभेदीकरण कहलाता है। यानी विभज्योतक की कोशिकाएं अलग विशिष्ट प्रकार के कार्य करने के लिए विशिष्ट प्रकार के रूप में स्थायी रूप से परिवर्तित हो जाती है। ये स्थायी ऊतक कहलाते हैं। स्थायी ऊतक को उनकी रचना के आधार पर दो भागों में विभाजित किया गया है, सरल स्थायी ऊतक और जटिल स्थायी ऊतक। आइए सबसे पहले सरल स्थायी ऊतक के बारे में जानते हैं। सरल स्थायी ऊतक वे ऊतक होते हैं जो एक ही जैसी कोशिकाओं के बने हुए होते हैं। ये ऊतक मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, मृदुतक अथवा पैरेन्काइमा, स्थूलकोण ऊतक अथवा कोलेनकाइमा, दृढ़ोतक अथवा स्क्लेरेन्काइमा। सबसे पहले मृदुतक अथवा पैरेन्काइमा, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, मृदु मीन्स कोमल, ये पौधे के कोमल भागों में पाए जाते हैं। क्योंकि सरल ऊतक एक ही जैसी कोशिकाओं के बने हुए होते हैं। आप यहाँ पर इस चित्र को देख सकते हैं, एक ही प्रकार की कोशिकाओं का बना हुआ ये ऊतक अनुदैर्ध्य काट में दिखाया गया है। अब इस ऊतक की कोशिकाओं में क्या विशेषता होती है? इस ऊतक की कोशिकाएं जीवित होती हैं, कोशिका भित्ति पतली होती है और कोशिकाओं के मध्य में रिक्त स्थान, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कोशिकाओं के बीच में रिक्त स्थान होता है जिसे अंतराकोशिक स्थान कहते हैं। इस प्रकार के ऊतक प्राय भोजन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा आदि के रूप में संग्रहित करते हैं और कुछ शुष्क स्थान पर पाए जाने वाले पौधों में ये जल का संग्रह भी करते हैं और जल संग्रह के कारण पौधे के विभिन्न भाग फ्लैशी मांसल हो जाते हैं। इस ऊतक के विभिन्न रूप भी होते हैं। ये ऊतक पौधों में हरित लवक की उपस्थिति के कारण, क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण हरित ऊतक कहलाता है। मृदुतक ऐसा मृदुतक जिसमें हरित लवक पाया जाता है, पर्णहरिम पाया जाता है, उसे हरित ऊतक या क्लोरेनकाइमा कहते हैं। क्लोरोफिल या पर्णहरिम की उपस्थिति के कारण ये पौधों में भोजन बनाने की क्रिया, जिसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं, उसमें सहायक है। इसी प्रकार जलीय पौधों में मृदुतक की कोशिकाओं के मध्य में बड़े-बड़े रिक्त स्थान होते हैं, हवा से भरे हुए होते हैं, जिन्हें वायु गुहिकाएं कहते हैं और इस प्रकार का मृदुतक वायु ऊतक अथवा पैरेन्काइमा कहलाता है।
एरेनकाइमा भी हम इसे कहते हैं। दूसरा स्थूल कोण ऊतक या कॉलेनकाइमा। स्थूल कोण ऊतक पौधे में स्थूलता प्रदान करता है, लचीलापन भी प्रदान करता है। इस ऊतक की कोशिकाएं जीवित और लंबी होती हैं। अनियमित ढंग से इस ऊतक की कोशिकाएं कोनों पर मोटी हो जाती हैं। इनकी कोशिका भित्ति पर पैक्टिन के जमा होने के कारण ऐसा होता है। आप कोशिकाओं के कोनों पर ये लाल रंग का भाग देख रहे हैं, जो पैक्टिन के जमा होने के कारण कोशिका भित्ति को मोटा बनाता है। तो कोनों पर ऐसी कोशिकाएं मोटी होती हैं। कोशिकाओं के मध्य में बहुत कम स्थान होता है या अनुपस्थित भी हो सकता है। इस प्रकार के ऊतक प्राय तने की बाह्य त्वचा के नीचे हाइपोडर्मिस का निर्माण करता है। इस प्रकार के ऊतक पौधे के विभिन्न भागों को लचीलापन प्रदान करता है और यांत्रिक शक्ति प्रदान करता है। यदि आप पौधे के कोमल टहनी को मोड़ते हैं तो आप देखेंगे कि उसको छोड़ने के पश्चात वो पुनः अपने आकार में आ जाती है और वो टूटती नहीं है, जबकि जो दृढ़ भाग होते हैं वो टूट जाते हैं। तो टहनी में इस प्रकार का लचीलापन स्थूल कोण ऊतक के कारण ही होता है। इसके बाद तीसरा ऊतक दृढ़ोतक या स्क्लेरेन्काइमा। इस ऊतक की कोशिकाएं प्राय मृत होती हैं। मृत मृत कोशिकाएं दृढ़ होकर उसे लचीलापन प्रदान करती हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस ऊतक की जो कोशिका भित्ति है वो बहुत मोटी होती है। आप देखेंगे कि कोशिका भित्ति के मोटे होने के कारण जो गुहा है वो बहुत संकरी हो जाती है, भीतरी गुहा संकरी हो जाती है। और एक कोशिका भित्ति का मोटापन लिग्निन के जमा होने के कारण होता है। कोशिका भित्ति में लिग्निन के जमाव के कारण कोशिका भित्ति मोटी होती है। कोशिकाओं के मध्य में स्थान अनुपस्थित होता है। पौधे के विभिन्न भागों को दृढ़ता और मजबूती प्रदान करने का इसका विशेष कार्य है। इसी प्रकार कुछ विशेष संरचनाएं पौधे में पाई जाती हैं जो कि इन ऊतक की बनी हुई होती हैं। सबसे पहले बाह्य त्वचा। बाह्य त्वचा पौधे के विभिन्न भागों के सबसे बाहर की ओर उपस्थित भाग को कहते हैं। इसे एपिडर्मिस भी कहते हैं। जैसे पत्तियों की बाहरी सतह, तने की बाहरी सतह, ये सब बाह्य त्वचा कहलाती हैं। प्राय बाह्य त्वचा कोशिकाओं के बने एक परत के रूप में होती है, जिसका मुख्य कार्य पौधे के भीतरी भागों को सुरक्षा प्रदान करना है। कुछ भागों में जो शुष्क स्थान होते हैं वहां पर ये बाह्य त्वचा मोटी होकर उनको जल हानि से भी बचाती है। बाह्य त्वचा की कोशिकाएं कुछ विशेष मोमीय पदार्थ को स्रावित करती हैं जो इसे जिसे क्यूटिकल कहते हैं, और ये भी वाटर जल की हानि को रोकने में सहायता प्रदान करता है। इसी प्रकार पत्तियों की बाह्य त्वचा पर उनकी ऊपरी और निचली बाह्य त्वचा रंध्र या स्टोमेटा कहते हैं। रंध्र प्राय दो शेप, बीन शेप यानी कि वृक्क के आकार की कोशिकाओं से घिरे हुए होते हैं। इन कोशिकाओं को रक्षी कोशिकाएं, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इन्हें रक्षी कोशिकाएं या इनको गार्ड सेल्स भी कहते हैं। यानी प्रत्येक रंध्र जो है वो पत्ती की सतह पर उपस्थित छोटे-छोटे छिद्र हैं जो दो वृक्क के आकार की कोशिकाओं से घिरे हुए होते हैं और इन कोशिकाओं को रक्षी कोशिकाएं कहा जाता है। रंध्र वायुमंडल से गैसों के आदान प्रदान करने में, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के आदान प्रदान करने में सहायता करते हैं और वाष्पोत्सर्जन की क्रिया में भी ये सहायक होते हैं। इसके अलावा पौधे तने की बाहरी सतह पर एक और विशेष प्रकार की संरचना होती है जिसे छाल या बार्क कहते हैं। ये प्राय मृत कोशिकाओं का बना हुआ भाग होता है। छाल की जो कोशिकाएं होती हैं वो मृत होती हैं और आपने देखा होगा जो परिपक्व वृक्ष होते हैं उनके मुख्य तने के बाहर कटी फटी हुई कोशिकाओं की बनी हुई सतह होती है जिसे छाल कहा जाता है। इस छाल की कोशिकाओं की विशेषता होती है कि ये इनमें सुबेरिन नाम का, इन कोशिकाओं पर सुबेरिन नाम का एक विशेष पदार्थ होता है जो इन्हें जल रोधी और वायुरोधी बनाता है और इस प्रकार से ये छाल भी पौधे के आंतरिक भागों को सुरक्षा प्रदान करने में सहायता करती है। इसी प्रकार से अब सरल ऊतक के बाद हम पढ़ेंगे जटिल ऊतक। सरल ऊतक हमने पढ़ा था एक ही जैसी कोशिकाओं के बने हुए होते हैं, जबकि जटिल ऊतक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं के बने हुए होते हैं। पौधों में मुख्यतः जटिल ऊतक को जाइलम और फ्लोएम कहा गया है। आइए सबसे पहले पढ़ते हैं जाइलम। जाइलम पौधे में संवहन मंडल में पाए जाते हैं। जाइलम और फ्लोएम दोनों ही इनको हम संवहन ऊतक भी कहते हैं। संवहन का मतलब होता है पौधे में विभिन्न पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाना। तो इन्हें जाइलम और फ्लोएम को संवहन ऊतक इसलिए कहते हैं क्योंकि ये ऊतक पौधे में विभिन्न भागों, विभिन्न पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाते हैं। तो जाइलम के जो मुख्य, जैसे हमने पढ़ा कि जटिल ऊतक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं के बने हुए होते हैं, तो जाइलम के जो मुख्य अवयव हैं, अलग-अलग प्रकार की जो कोशिकाएं हैं, वो उन चार प्रकार की होती हैं। उनको हम वाहिनिका या ट्रैकीड, वाहिका, तीसरे जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर कहते हैं। सबसे पहले वाहिनिका और वाहिका, ये इनकी कोशिकाएं लंबी होती हैं और मुख्यतः जल और खनिज का संवहन इनकी भीतरी खोखली गुहा के द्वारा ही होता है। जाइलम पैरेन्काइमा, जिसे जाइलम मृदुतक भी कहते हैं, ये मृदुतक कोशिकाओं का बना हुआ जाइलम का भाग होता है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। और ये पौधों में विभिन्न पदार्थों को, भोजन को संग्रह करने में सहायक होता है। जाइलम फाइबर या जाइलम रेशे सहारा प्रदान करने का कार्य करते हैं। अब फ्लोएम, जाइलम के समान फ्लोएम भी चार प्रकार की कोशिकाओं से बना हुआ होता है, जो हैं चालिनी नलिकाएं, साथी कोशिकाएं, फ्लोएम पैरेन्काइमा और फ्लोएम फाइबर। चालिनी नलिकाएं वे नलिकाएं हैं जिन जो साथी कोशिकाओं की सहायता से पत्तियों में बने भोजन को पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाती हैं। साथी कोशिकाएं इस कार्य में उनकी सहायता करती हैं। फ्लोएम पैरेन्काइमा और फ्लोएम फाइबर ठीक जाइलम के अवयव के समान इनके नाम हैं। जिस प्रकार से जाइलम फ्लोएम, जाइलम पैरेन्काइमा हमने पढ़ा था, वैसे ही फ्लोएम में भी कोशिकाओं, मृदुतक कोशिकाओं का बना हुआ फ्लोएम पैरेन्काइमा होता है। और फ्लोएम फाइबर या फ्लोएम रेशे, जिस तरह जाइलम रेशे होते हैं उसी तरह फ्लोएम रेशे भी होते हैं, जो प्राय रस्सी आदि बनाने में सहायक होते हैं। इस प्रकार से जाइलम हम कह सकते हैं वह ऊतक है जो पौधों में जल और खनिज का संवहन करता है, और फ्लोएम वह ऊतक है जो पत्तियों में निर्मित भोजन को पौधे के विभिन्न भागों में यानी भोजन के संवहन में सहायता करता है। यहाँ पर आप देखेंगे ये चालनी नलिकाएं हैं और चालनी नलिकाओं से लगी हुई साथी कोशिकाएं, साथी कोशिकाएं हैं। ये चालनी नलिकाओं से संलग्न हैं और इनके कार्य में यानी भोजन के संवहन में ये सहायता करती हैं। इसके साथ बाहर की ओर फ्लोएम पैरेन्काइमा या फ्लोएम मृदुतक है। एक चालनी नलिका ऊर्ध्वाधर दूसरी चालनी नलिका से जब संयुक्त होती है तो दोनों चालनी नलिकाओं के बीच में छोटे छोटे छिद्र उपस्थित होते हैं जो छलनी की तरह कार्य करते हैं, जिसे चालनी प्लेट कहते हैं। और भोजन इन छलनी से, इस चालनी प्लेट से छन कर ही आगे बढ़ता है। इस प्रकार से हमने आज पादप ऊतक को विस्तृत रूप से पढ़ा और हमने इसको कैसे वर्गीकृत किया है, यहाँ पर हम इसकी पुनरावृत्ति कर लेते हैं। पादप ऊतक को मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है, उनके विभाजन की क्षमता के आधार पर, वृद्धि ऊतक और दूसरा स्थायी ऊतक। वृद्धि ऊतक, इस ऊतक की कोशिकाओं में विभाजन की क्षमता होती है और स्थायी ऊतक यह वह ऊतक है जो वृद्धि ऊतक का ही स्थायी रूप लेने के कारण जब उनमें विभाजन क्षमता समाप्त हो जाती है तो इसका निर्माण, स्थायी ऊतक का निर्माण होता है। वृद्धि ऊतक स्थिति के आधार पर तीन प्रकार का होता है। जड़ और तने के शीर्ष पर उपस्थित शीर्षस्थ विभज्योतक जो और जड़ और तने की लंबाई में वृद्धि करता है। पार्श्व में उपस्थित पार्श्व विभज्योतक जो कि द्वितीयक वृद्धि द्वारा जड़ और तने की मोटाई में वृद्धि करता है और पत्ती और जड़ के आधार पर पर्व संधियों के नीचे उपस्थित अंतर्विष्ट विभज्योतक जो लंबाई में वृद्धि करता है। इसी तरह स्थायी ऊतक, स्थायी ऊतक को मुख्यतः दो भाग में विभाजित किया, सरल स्थायी ऊतक और जटिल स्थायी ऊतक। सरल स्थायी ऊतक वह ऊतक जो एक ही जैसी कोशिकाओं का बना हुआ होता है और जटिल स्थायी ऊतक जो एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं का बना हुआ होता है। सरल स्थायी ऊतक तीन प्रकार का होता है, मृदुतक या पैरेन्काइमा, स्थूल कोण ऊतक या कोलेनकाइमा और दृढ़ ऊतक या स्क्लेरेन्काइमा। इसी तरीके से जटिल स्थायी ऊतक जाइलम और फ्लोएम है, जिन्हें संवहन ऊतक भी कहते हैं। ये संवहन मंडल में उपस्थित होते हैं। जाइलम जल और खनिज के संवहन में सहायता करता है और फ्लोएम भोजन के संवहन में सहायता करता है। इस प्रकार ये पादप ऊतक के संपूर्ण प्रकार और उनके कार्य हमने जाने। अगले वीडियो में हम जंतु ऊतक के विषय में पढ़ेंगे।